नमस्कार दोस्तों and welcome back to your own channel Shivansh Bhasin. So guys आज हम बात करने वाले हैं कि twenty second of June को जब मंडे को मार्केट ओपन होगी, हमें किस तरीके से मार्केट में ट्रेड लेना है, कौन से STOCKS में हम लोग ट्रेड ले सकते हैं, निफ्टी bank nifty का सिनेरियो किस तरीके से चल रहा है, पॉजिटिव मोमेंटम दिखा सकता है आगे फ्यूचर में या दोबारा हम एक सेलिंग प्रेशर देख सकते हैं। सो, इस वीडियो में हम सारी चीज़ें कवर करेंगे। हमने देखा था कि फ्राइडे का जो मार्केट था बहुत बढ़िया मार्केट गया, बहुत अच्छी मूवमेंट्स आई है और कुछ हमने देखा है कि अपने प्राइस लेवल से, मतलब अगर हम bank nifty निफ्टी के मुकाबले बात करें तो bank nifty ने बहुत अच्छा मोमेंटम दिया है उसके मुकाबले। सो हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि बहुत बढ़िया मूवमेंट मंडे से भी आ सकती है। सो, सबसे पहले STOCKS की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें SBI LIFE की बाय करने की सलाह है 782, 788 के टारगेट्स के साथ। गाइस ये आप लोगों को पांच STOCKS के टारगेट और stop loss बताए जाएंगे। उसके बाद हम सीधा चार्ट्स पे चलेंगे और चार्ट्स पे देखेंगे ये पांच STOCKS मैंने आप लोगों को क्यों रिकमेंड करे हैं, प्लस निफ्टी और bank nifty के बारे में समझेंगे। stop loss आपको मेंटेन करना है 768 का। HINDUSTAN UNILIVER बाय करने की सलाह दी जाएगी 2095 के ऊपर बाय करना है, 2110, 2125 के टारगेट्स के साथ आप बाय कर सकते हैं। stop loss हमें 2080 का मेंटेन करके रखना पड़ेगा। HDFC LIFE buy करने की सलाह 522 के ऊपर बाय करना है, 525.5, 531 तक के टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। stop loss हमें 517 का मेंटेन करके रखना है। BAJAJ FINANCE, BAJAJ FINANCE ने बहुत अच्छी मूवमेंट दी है, 7% तक की मूवमेंट दे चुका था। प्रॉब्लम यह है कि मूवमेंट दे चुका है 7% की, तो हो सकता है कि कल ये मार्केट पे साइडवेज हो जाए या हल्का सा हमें एक डाउनफॉल देख ले। तो गाइस उस हिसाब से हम नहीं चलेंगे क्योंकि हमारे लिए मोमेंटम पॉजिटिव में है। कल अगर ये हमें दिखता है साइडवेज जाते हुए तो हम इसे ट्रेड नहीं करेंगे, बट हम इसे अपनी वॉच लिस्ट में रख लेंगे। डेफिनेटली ये फ्यूचर में बहुत बढ़िया फायदा देकर जाएगा। चार्ट्स पे आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। 2702 के ऊपर बाय करना है, 2712, 2721 का टारगेट है। टारगेट और stop loss मैं बहुत छोटे-छोटे दे रहा हूँ क्योंकि शायद हो सकता है कि कल ये stop loss हिट कर जाए, तो ध्यान से इस BAJAJ FINANCE को ट्रेड करिएगा। DLF बाय करने की सलाह 162.2 के ऊपर बाय करना है, 165, 168 तक के टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। stop loss हमें 159 का मेंटेन करके रखना है। बढ़ते हैं चार्ट्स की तरफ। चार्ट्स पे सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं लेकर आया हूँ निफ्टी का। निफ्टी पे आप लोगों को यहाँ पर मैं जूम करके दिखाता हूँ, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर मैं ये सारे इंडिकेटर्स हटा देता हूँ जिसकी हमें ज़रूरत नहीं है। अब गाइज यहाँ पर आप लोगों को निफ्टी में क्या दिख रहा है, आपको एक सेकेंड मैं आपको दिखाता हूँ कि हमें यहाँ पर किस तरीके से स्ट्रैटेजी में काम करना है। अब ये बात देखिएगा, ये आप छोटा सा गैप, गैप डाउन देख रहे थे, ये गैप डाउन आया था जो, यहाँ पर हमने देखा था ये रेड कलर की लाइन देख रहे हैं, ये रेड कलर की लाइन जो देख रहे हैं, ये एक छोटा सा गैप अप हमें देखने को मिला था, गैप अप देखने को मिला था और गैप को फिल कर दिया था इस लेवल पे। ये देख रहे हो, इस वाले लेवल पे गैप को फिल कर दिया था। बट हम क्या देख रहे थे कि गैप को फिल करने के बाद उसके ऊपर जाने में से बहुत दिक्कत आ रही थी। तो यानी कि ये जो रेड कलर की लाइन है, ये रेड कलर की लाइन क्या है, रेजिस्टेंस लाइन है, ठीक है। यहाँ पर हम देख रहे हैं इसके ऊपर ये निकलने में से बहुत दिक्कत आ रही है। ये लाइन का अगर मैं लेवल की बात करूं तो 10,340 का लेवल है, ठीक है। 10,340 के ऊपर निकलने में से बहुत दिक्कत आ रही है। आप देख रहे थे जब यहाँ से गैप डाउन आई तो इतना बड़ा फॉल देखा, इसके बाद जब इसे टेस्ट करा तो हमने दोबारा एक बहुत बढ़िया फॉल देखा। ये जो फॉल आया है ये फॉल 600 पॉइंट्स का फॉल है, ठीक है। तो यानी कि अब ये दोबारा उसी लेवल पे आ रहा है। अब क्या पॉसिबल सिनेरियो बन सकता है कि अभी इसकी क्लोजिंग कहाँ पर हुई है 10,245 पे, और जो ऊपर रेजिस्टेंस है वो है 100 रुपये ऊपर जाके। हो सकता है कि कल मार्केट दोबारा इस रेजिस्टेंस की तरफ जाने की कोशिश करे और 100 पॉइंट तक की मूवमेंट आराम से दे सकता है और वहां से दोबारा एक सेलिंग प्रेशर आ जाए। दूसरा पॉइंट है कि ये 100 पॉइंट को भी तोड़ के ऊपर चले जाए और एक जगह क्लोज दे दे। सो गाइस यहाँ पर जब तक ये 10,345 के ऊपर क्लोज नहीं देता है तब तक हमारे लिए इसमें बाय नहीं है। बाय इन द सेंस कि मतलब हम इसे पॉजिटिव नहीं समझेंगे, हम समझेंगे कि एक अच्छी गिरावट आई है तो एक रिकवरी दिखा रहा है, ये रिकवरी हो गई, हम इसे पॉजिटिव मोमेंटम नहीं समझेंगे, ठीक है। पॉजिटिव कहाँ से बनेगा निफ्टी, जब इसके ऊपर जाके एक ग्रीन कैंडल में क्लोजिंग देता है। अभी ये रिकवरी दिखा रहा है इतनी बड़ी गिरावट का, तो हम इस रिकवरी में भी बाय पोजीशन बना सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टॉक की तरफ, तो अगर सबसे पहले हम इंडेक्स की और बात कर लेते हैं जो कि है bank nifty. Bank nifty इसके मुकाबले बहुत बढ़िया कर रहा है। अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, अब यहाँ पर ये चीज़ देखिएगा, इन सारी लाइंस को भूल जाइए, आपको मैं यहाँ पर दिखाता हूँ बढ़िया चीज़। आप देखिएगा ये ऊपर वाली रेड लाइन देख रहे हैं, ये ऊपर वाली सबसे ऊपर वाली रेड लाइन पे फोकस करिएगा, ठीक है। ये ऊपर वाली रेड लाइन रेजिस्टेंस है। अब आप देखिएगा कितनी बार इसके ऊपर ग्रीन कैंडल बनी है। ये लेवल जो ये स्टार्ट हुआ है ना, ये लेवल ये स्टार्ट हुआ है अराउंड, मैं आपको दिखाता हूँ, एक सेकंड वेट करिए। ये जो गिरावट आनी शुरू हुई है, ये गिरावट आनी शुरू हुई है ये मिड मार्च में, मार्च में ये गिरावट आनी यहाँ से शुरू हुई है, ठीक है। तो मार्च, अप्रैल, मई एंड जून, 4 महीने हो गए हैं। अब आप देखिए इस लेवल से कहाँ पर अभी तक ग्रीन कैंडल ऊपर की तरफ बनते हुए हमें देखने को मिली है, इधर नहीं मिली, इसके ऊपर यहाँ छूने की कोशिश करी दोबारा नीचे आ गया। मैं एक बार आपको ना थोड़ा और ऐसे दिखाता हूँ, यहाँ छूने की करी कोशिश दोबारा नीचे आ गया, फिर टेस्ट करा और ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद हमने देखा दोबारा यहाँ पर एक फॉल आ गया, आप देख रहे हैं, और रेड कलर की कैंडल थी, ग्रीन की नहीं थी। यहाँ पर भी आप देखिए रेड कलर की कैंडल, दोबारा एक फॉल आ गया। अब आप देखिए कल के सेशन में हमने एक ग्रीन कलर की कैंडल देखी है और वो भी बुलिश कैंडल के साथ एक क्लोजिंग हमें होते हुए देखी है। सो यानी कि चार महीने के बाद जाके हमने इस लेवल को तोड़ा है और ये लेवल कौन सा आ रहा है, 21,200 के आसपास का लेवल है, ठीक है। सो यानी कि अब ये पॉजिटिव है। अब हमें क्या वेट करना है, अगर कल ये इसके नीचे चले आता है, दोबारा रेड कैंडल बना देता है तो, तो गाइज ये दोबारा एक सेलिंग प्रेशर आ जाएगा। बट अगर ये कल इसके ऊपर क्लोज करने में कामयाब हो जाता है, आज के हाई का पिछले फ्राइडे के हाई के ऊपर, फ्राइडे के हाई के ऊपर अगर ये क्लोज कर जाता है, क्यों? अब देखिए ये एक रेजिस्टेंस है, कैंडल ने ब्रेकआउट दे दिया है। अब हमें एक फॉल्स ब्रेकआउट ना हो, ये फॉल्स ब्रेकआउट ना हो, उसके लिए हमें कंफर्मेशन कैसे मिलती है कि अगली कैंडल अपनी क्लोजिंग कैंडल के ऊपर जाके बंद कर दे ग्रीन कैंडल में, ठीक है। अगर ये अपनी क्लोजिंग कैंडल के ऊपर बंद कर देता है तो हमें कंफर्मेशन मिल जाएगी। हमारा जो टारगेट होगा वो टारगेट ये लेवल होगा, उसके बाद हायर लेवल्स हमारे लिए बनते जाएंगे, ठीक है। सो हमें कल के लिए पेशेंस होकर वेट करना है। अब हम बढ़ते हैं सबसे पहले STOCKS की तरफ, तो S B I life, S B I life पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कि ये क्या पॉजिटिव दिखा रहा है। ये देखिए गाइस, इसने क्या करा, ये अपने एक चैनल के अंदर काम कर रहा था। यहाँ पर आप देख सकते थे, हमने देखा एक स्ट्रॉन्ग मूवमेंट आई। मैं आपको एक सेकेंड, ये देखिए स्ट्रॉन्ग मूवमेंट आई, ये गिरावट आई। ये जो गिरावट देख रहे हैं यहाँ पर सबसे पहले बात तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, ठीक है। दूसरी बात, यहाँ पर अगर मैं फिबोनाची बनाता हूँ तो 61.8% का फिबोनाची रिट्रेसमेंट का सपोर्ट है। दूसरी बात, ये लाइन आप देख रहे हैं, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। इसके ऊपर जाने की कोशिश करी, नीचे आया, फिर नीचे जाके ये ऊपर जा रहा है और अब देख रहे हैं लाइन पे सस्टेन कर रहा है तीन दिन से। ये वाले लाइन पे जो कि है अराउंड इसका जो लेवल निकल के आ रहा है वो लेवल लाइन का है सिक्स सेवन सिक्सटी नाइन का, सेवन सेवेंटी मान के चलते हैं, तो इसके ऊपर सस्टेन कर रहा है। मुझे लगता है कि यहाँ पर एक बाइंग दिखा सकता है और ये लेवल तक ये जा सकता है, ठीक है। तो इसलिए मैंने इस पर्टिकुलर स्टॉक को बाय के लिए आप लोगों को रिकमेंड करा। दूसरे स्टॉक की बढ़ते हैं तो DLF, DLF को देखते हैं और DLF क्या बता रहा है। DLF को आप देख सकते हैं यहाँ पे एक, यहाँ पर देखिए जो आपको ब्लू कलर का जोन दिख रहा है ना, ये रेंज, इसको हम कहते हैं गाइस सप्लाई जोन, ठीक है, सप्लाई जोन कहते हैं, इसे हम रेजिस्टेंस भी कह सकते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं यहाँ पर सेलिंग प्रेशर आया, यहाँ से दोबारा एक फॉल देखना, और हमने देखा इसके ऊपर कोई भी ग्रीन कैंडल नहीं बनी है, इस पर्टिकुलर चैनल के अंदर कोई ऊपर ग्रीन कैंडल नहीं बनी है। आप देखते थे इसके ऊपर गया, हमने दोबारा एक नीचे की तरफ क्लोजिंग देखी, और यहाँ देख रहे हैं ये गिरावट दिखाई, यहाँ पर आप देखिए इसने क्या करा है, गिरावट दिखाई, सस्टेन करा और एक ब्रेकआउट दिया। अब आपको मैं यहाँ पर दोबारा एक बार दिखाता हूँ, ठीक है।
मैं कलर कोई और ले लेता हूँ। गिरावट दिखाई, ये देख रहे हो, यहाँ सस्टेन करा और यहाँ पर एक ब्रेकआउट दे दिया, और ब्रेकआउट देने के बाद इसके ऊपर भी क्लोजिंग देने में कामयाब हो गया। सो गाइस अगर ये इस लेवल के ऊपर निकल जाता है, देख रहे हैं छोटा सा रेजिस्टेंस है यहाँ पे 162.5 या 162 के ऊपर निकलता है, बाय बन सकता है। अब बाय कहाँ तक बन सकता है, ये देख रहे हैं छोटा सा गैप है, तो इस गैप के इस लेवल तक जा सकता है जो कि 168 का लेवल दिखा रहा है, ठीक है। और यहाँ तक तो मिनिमम टारगेट है, हो सकता है कि ये इस लेवल तक भी चले जाए जो कि 175 का लेवल है। सो इसे अपनी वॉच लिस्ट में रखिए, वेट एंड वॉच आपको बढ़िया मोमेंटम दे सकता है। HDFC LIFE, ठीक है, HDFC LIFE पे आप देखिएगा एक ये सिमेट्रिकल ट्रायंगुलर पैटर्न के रूप में है, अपने इस लेवल पे आ चुका है। और दूसरी बात आप देखिए नीचे आया, एक रेंज के अंदर काम करा, ये देख रहे हैं यहाँ पर रेंज का ब्रेकआउट दिया और एक हमने देखा कि उसके ऊपर जाके कैंडल ने क्लोज कर दी। अगर मैं इस पर्टिकुलर का भी टारगेट लेकर चलता हूँ जो कि आ रहा है 525, तो ये पाँच सौ रुपये के स्टॉक में पाँच रुपये का टारगेट भी बहुत अच्छा है, पर मुझे लगता है कि वो इस लेवल तक दोबारा आने की कोशिश करेगा जो कि five thirty five, thirty five, one का टारगेट है, ठीक है। तो एक बार वॉच कर सकते हैं, अगर इसके ऊपर क्लोज कर देता है, ब्रेक कर देता है, तो ये टारगेट तो है मिनिमम इसका 540 का है, और दूसरा टारगेट और हायर लेवल्स भी हो सकते हैं, तो इसको भी वॉच बना के चल सकते हैं। अब आते हैं हम HINDUSTAN UNILIVER पे। HINDUSTAN UNILIVER पे आप देखिएगा कि ये किस तरीके से काम कर रहे हैं। इन सारे पैटर्न्स के ऊपर आप ज़्यादा ध्यान मत दीजिए, सिर्फ फिबोनाची के लेवल्स के ऊपर ध्यान दीजिए, ठीक है ना। अब आप देखिए ये फिबो, ये इस रेंज के अंदर अटक गया है, ये देख रहे हैं, ये मैं एक बॉक्स बना रहा हूँ, ये बॉक्स आप देख रहे हैं, इस बॉक्स के अंदर ये अटक चुका है HINDUSTAN UNILIVER। अब ये बॉक्स का रेंज क्या है, देखिए फिबोनाची के हिसाब से बता रहा है 38.2% रिट्रेसमेंट और ये 236% रिट्रेसमेंट इस बॉक्स के अंदर अटक गया। यहाँ पर हम देखते हैं एक बाइंग आ जाती है टू, टू जीरो फाइव जीरो के आसपास, और हम देखते हैं जहाँ सेलिंग आती है वो आती है 2140 के आसपास। तो यानी कि इसकी क्लोजिंग हुई है कहाँ पे, इसकी क्लोजिंग हुई है 2090 पे। सो मुझे लगता है अभी भी एक मोमेंटम दिखा सकता है ये लेवल और ये लेवल तक, यहाँ तक एक बार जा सकता है। बट अगर जैसे ये 2150 को ब्रेक कर देता है तो इसका सीधा टारगेट है 2220 का लेवल, ठीक है। इसको वॉच करके चल सकते हैं। मैंने गाइस इस लेवल पे अपनी बाय पोजीशन बना रखी है, सॉरी इस लेवल पे नहीं, मैंने अट्ठारह सौ रुपये के आसपास पे अपनी पोजीशन बना रखी है, तो ये मेरे लिए अभी भी होल्ड पे ही है, ठीक है। यहाँ पर एक नेक्स्ट स्टॉक की तरफ आते हैं जो लास्ट है, BAJAJ FINANCE। BAJAJ FINANCE पे आप देखिएगा कि किस तरीके से यहाँ पर काम हुआ है। सबसे पहली बात आप यहाँ देखिएगा फिबोनाची को स्टडी करते हैं।
फिबोनाची को स्टडी करी, ये एक स्ट्रॉन्ग फॉल आया, कहाँ से आया? 4920 के लेवल से, और गिरा कहाँ तक? अट्ठारह सौ रुपये के लेवल तक। सॉरी गाइस, वो HINDUSTAN UNILIVER बाय में नहीं था, ये वाला अट्ठारह सौ रुपये के में बाय में है, या BAJAJ FINANCE। सो ये हमने बाय कर रखा था और आप देख सकते हैं अट्ठारह सौ तक गिरावट दिखाई। गिरावट दिखाने के बाद आप देख रहे हैं ये इस रेंज के अंदर अटक गया था। ये रेंज आप देख रहे हैं रेड कलर की लाइन, ये हम देखते थे यहाँ सेलिंग प्रेशर आता था, यहाँ आता था और यहाँ जाके इसने ब्रेक करा। दूसरी बात और क्या बन रही है यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, ये एक बना रहा है, आप देख सकते हैं ये एक राउंड शेप पैटर्न, एक छोटा सा और पैटर्न, और यहाँ पर इसने ब्रेकआउट दे दिया। इसे हम कहते हैं कप एंड हैंडल पैटर्न, ठीक है। ये कप एंड हैंडल पैटर्न है, एक रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दिया है, तो टारगेट जो निकल के आ रहे हैं वो निकल के आ रहे हैं थ्री थाउजेंड के, थ्री थाउजेंड के टारगेट्स के लेवल निकल के आ रहे हैं, और मैं यहाँ पर अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर लूंगा, ठीक है। यहाँ पर आप एक लेवल इसको बना के चल सकते हैं, बहुत बढ़िया है ये स्टॉक, ठीक है। सो इसी के साथ हम वीडियो को एंड करते हैं। आपको अच्छा लगा हो कि मैंने आप लोगों को बहुत अच्छे से समझाया होगा, ठीक है। अगर आप लोगों को इसमें फ़ायदा होता है तो प्लीज़ मुझे बताइएगा। गाइस सबसे इंपॉर्टेंट बात डिस्क्लेमर कि यहाँ पर अगर आप लोग ट्रेड लेते हैं और अगर आप लोगों को फ़ायदा या नुकसान होता है तो उसका जिम्मेदारी मैं नहीं लूँगा। ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए मैं आप लोगों को यहाँ पर सिखा रहा हूँ और बता रहा हूँ कि आप लोगों की प्रैक्टिस भी होते रहे और आप मार्केट में स्टडी भी करते रहें, ठीक है। अगर आप मेरे से पर्सनली सर्विस चाहते हैं तो गाइस हमारा ये मंडे से सेशन नया बैच स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी मेंबर्स के लिए। ऑलमोस्ट बारह मेंबर ज्वाइन हो चुके हैं हमारे पेड सर्विस के लिए, आठ लोगों के लिए अभी भी सीट बची हुई है। सो अगर आप लोग इंटरेस्टेड है तो आप लोग मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैं आप लोगों की मदद वहाँ कर दूंगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन पे कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन सारी प्रोवाइडेड है, वहाँ जाके देख सकते हैं। सो इसी के साथ मैं वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा गाइस, शेयर करिएगा कि एजुकेशनल वीडियो सब लोगों को समझ में भी आए और यहाँ पर आप लोगों की चार्ट्स की जो स्टडी है वो हल्की हल्की होती भी रहे। सो गाइस मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो पे, साइनिंग ऑफ।